नमस्कार, Today Himachal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना रनौट और चलिए देखते हैं दोपहर की बड़ी खबरों को फटाफट। डाडासीबा में पिकअप ट्राला पलटा, दस लोग गंभीर घायल। पुलिस चौकी डाडासीबा के समीप आरा चौक के एक तीखे मोड़ पर पिकअप ट्राला पलट गया। एक ठेकेदार की लेबर इंदौरा से वाया जोड़बड़ से देहरा की तरफ जा रही थी। ट्राले में लगभग 18 लोग सवार थे। ट्राले में एक जनरेटर भी रखा था। ट्राला पलटने से चौदह लोग घायल हुए हैं, जिसमें दस गंभीर घायल हुए हैं, जिन्हें टांडा अस्पताल रेफर किया गया है। घायलों में एम्बुलेंस के माध्यम से सिविल अस्पताल डाडासीबा पहुंचाया गया। घायलों में अनिल कुमार चालीस पुत्र नथनी राम, आदित्य कुमार आठ पुत्र राकेश कुमार, विजय पैंतालीस पुत्र दासराम, चिंटू आठ पुत्र रमेश कुमार, कुंदन पंद्रह पुत्र अजय कुमार, संजय राम सैंतालीस पुत्र जितेंद्र राम, रमेश उनतालीस पुत्र नथनी राम, बृजमोहन पैंतालीस पुत्र पाशुराम, आशीष दस पुत्र राकेश कुमार व गोलू पंद्रह पुत्र रमेश चंद शामिल हैं। ये सभी गांव रंजीतपुर सीतामढ़ी बिहार के निवासी हैं। पिकअप चालक श्याम सुंदर पुत्र अवतार सिंह निवासी छोटा दौलतपुर तहसील हरोली ऊना को हल्की चोटें आई हैं। भारी वर्षा से शिमला के अस्तित्व पर संकट, अब तक दस हजार करोड़ रुपए का नुकसान। मानसून में भारी वृष्टि से राजधानी शिमला के अस्तित्व पर संकट गहरा गया है। रविवार से हो रही वर्षा से राजधानी में तीन स्थानों पर भारी भूस्खलन हुआ है। शहर की शान माने जाते देवदार के पाँच सौ से अधिक कई पेड़ धराशायी हो गए हैं। छह साल पहले राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने आदेश में शिमला पर बढ़ते भार को लेकर प्रश्न उठाए थे। दो हज़ार सत्रह में दिए आदेश में कहा था कि शिमला शहर पर क्षमता से ज्यादा भार है, भवन निर्माण व वाहनों पर नियंत्रण लगाने की जरूरत है। इसके बाद शहर की भार सहने की क्षमता तय करने के लिए कमेटी भी गठित की थी, लेकिन धरातल पर कुछ नहीं हो पाया। इसका परिणाम यह है कि राजधानी के कई क्षेत्रों में भूस्खलन हुआ है और कई क्षेत्र इसकी जद में हैं। चक्की मोड़ में पहाड़ में आई बड़ी दरारें, दरकने का खतरा, सड़क निर्माण करना चुनौती। कालका शिमला नेशनल हाईवे पांच पर चक्की मोड़ के समीप पहाड़ी पर भूस्खलन होने के बाद अब बड़ी बड़ी दरारें पड़ गई है। इससे पूरी पहाड़ी के खिसकने का खतरा बना हुआ है। हैरत की बात तो ये है कि इस पहाड़ी ने अब एन एच ए आई और फोर लेन निर्माण कर रही कंपनी की रातों की नींद भी उड़ा रखी है। वहीं चक्की मोड़ के इस पहाड़ को टिकाना और यहाँ पर सड़क का निर्माण करना एजेंसियों के लिए बड़ी चुनौती भी बना हुआ है। अनुबंधित सेवाओं को पेंशन के लिए जोड़ने वाले हाई कोर्ट के फैसले पर सुप्रीम मुहर। अनुबंधित सेवाओं को पेंशन के लिए गिने जाने के हाई कोर्ट के निर्णय पर सुप्रीम कोर्ट ने मुहर लगा दी है। न्यायाधीश एस रविंद्र भट्ट और न्यायाधीश अरविंद कुमार की पीठ ने राज्य सरकार की अपील को खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को आदेश दे दिए हैं वो कर्मचारियों से विकल्प ले और पेंशन का निर्धारण करे। अदालत ने सारी प्रक्रिया के लिए सरकार को चार महीनों का समय दिया गया है।
प्रदेश में अब जमीन की जांच के बाद ही होगा भवन निर्माण, अवैध निर्माण पर होगी सख्त कार्यवाही। himachal pradesh में अब जमीन की जांच के बाद ही भवनों का निर्माण कार्य हो सकेगा। भवन निर्माण के लिए इंजीनियर की रिपोर्ट भी अनिवार्य की गई है। प्रदेश में आपदा ने तबाही मचा रखी है। इससे सबक लेते हुए सरकार भवन निर्माण के नियमों को सख्त करने जा रही है। himachal pradesh में प्राकृतिक आपदा से अब तक चौदह कच्चे पक्के मकान ढह गए हैं, जबकि 8,160 मकान क्षतिग्रस्त हो गए हैं। आपदा को लेकर मंगलवार को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें पानी की निकासी, जमीन की जांच करने पर विस्तृत चर्चा हुई। प्रदेश में अवैध निर्माण पर रोक नहीं लग रही है। लोग बिना नक्शे के भवनों का निर्माण कर रहे हैं। जिन लोगों को पूर्व में चार मंजिला भवन के नक्शे पास हैं, उन्होंने पांच से छह मंजिलों का निर्माण कर दिया है। भवन मालिकों के पानी की सही निकासी नहीं की है, ये पानी जमीन में जा रहा है।